नमस्कार दोस्तों, astro amit चैनल में आपका स्वागत है। हल्दी और शहद के फ़ायदों के बारे में सभी ayurvedic ग्रंथों में भरपूर मात्रा में लिखा गया है। विस्तार से इनके फ़ायदों के बारे में ग्रंथों में लिखे गए हैं और जब इन दोनों को मिलाकर खाया जाए तो इनके फ़ायदे और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। आयुर्वेद के अनुसार अगर आप शहद में चुटकी भर हल्दी मिलाकर खाते हैं तो इसके शरीर में ज़बरदस्त फ़ायदे होते हैं। आइए मैं उन फ़ायदों के बारे में आपको क्रम से बताता हूँ। हल्दी में करक्यूमिन और शहद में एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, जो शरीर के एक्स्ट्रा फैट को कम करने में हमारी मदद करते हैं। हल्दी और शहद में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं, जो हाथ पैर के दर्द, जोड़ों के दर्द को दूर करने में हमारी मदद करते हैं। हल्दी और शहद को मिलाकर खाने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और यह बीमारियों से शरीर को बचाने में भी बहुत असरदार है। हल्दी और शहद में फ्लेवोनाइड्स होते हैं, जो कैंसर जैसे गंभीर और बड़ी बीमारियों से हमारे शरीर का बचाव करने की क्षमता रखते हैं। हल्दी और शहद दोनों में एंटीबैक्टीरियल गुण हैं, जिसके कारण इन्हें मिलाकर खाने से त्वचा मुलायम और चमकदार होती है। हल्दी और शहद को मिलाकर खाने से ब्लड शुगर के स्तर को नियंत्रित रखा जा सकता है और यह diabetes होने की संभावना से भी हमें बचाता है। हल्दी और शहद को मिलाकर खाने से कोलेस्ट्रॉल का लेवल नियंत्रित रहता है। यह हृदय की बीमारियों जैसे हार्ट अटैक और कोलेस्ट्रॉल के बढ़ना या किसी भी प्रकार की अन्य रोगों के लिए एक रामबाण औषधि का काम करता है। हल्दी और शहद में पोटेशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जिसके कारण यह ब्लड प्रेशर को नियंत्रित रखने के लिए एक औषधि का काम करता है। हल्दी, शहद दोनों में फाइबर भरपूर मात्रा में होता है। इसे खाने से पाचन क्रिया तंदुरुस्त रहती है, कब्ज़ जैसी कोई भी समस्या से बचा जा सकता है। हल्दी और शहद में फास्फोरस होता है, जिसके कारण ये हड्डियों को मजबूत करता है, दांत को मजबूत करता है। यह मसूड़ों की तकलीफ़ को दूर करने के लिए भी अत्यंत गुणकारी है। तो आप हल्दी और शहद के मिश्रण का उपयोग करें और स्वस्थ और सुखी रहें। धन्यवाद।